अगर आपको बॉल्यूड की अंदादुन टाइप की मुविस पसन है तो ये मुवि भी आपको पसन आएगी अंदादुन एक नए से कैटिगरी में थी जो थी डार्क क्राइम थिलर इस टाइप की मुविस में क्यारेक्टरस बहुत ही डार्क होते हैं जब इनके साथ कुछ गलत होता है तो आप जेस्टिफाइ कर ले दे कि ऐसा होना ही चाहिए था आज के हमारी कोरियन मुवी बीस्ट डाट लिंग टू दे स्ट्रॉ और इसका और एक नाम है जो है बीस्ट क्लॉइंग एड दे स्ट्रॉस ये 2020 की क्राइम थ्रिलर मिस्ट्री मुवी है डारेक्शन और राइटिंग अंदादुन की तरह ही लगती है और अगर आपको पसन आए होगी तो ये भी ज़रूर पसन आएगी मुवी के लास्ट में एक अच्छा सा मैसेज भी है तो वो भी हम देखेंगे तो चलिए शुरू गरते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा एक कैरेक्टर जिसका नाम होता है जंग ये हमें दिखता है ये एक लॉककर के शॉप में काम करता है अब देर हो चुके है और ये शॉप अब बन करने वाला है तब उससे दिखता है कि एक आदमी उसका बैग लेने के लिए आया ही नहीं यह जब इस बैक को उपन करता है तो यहाँ बहुत सारे पैसे होते है यहाँ काम करने वाला और एक लड़का होता है जिससे वो बहाना कहे कर यह बैक स्टोरेज में रखतेता है सही से चुपा कर अपने घर आ जाता है इसके घर पर इसकी मदर और वाइफ होती है इसके बेटी हाईर एजूकेशन के लिए एक अच्छे सी उनिविसिटी में चली गई होती है जब एक घर आता है तो देखता है कि वाइफ इसके मदर की टॉयलेट साफ कर रही होती है इसके मदर बहुती स्टिक टाइप का कायक्टर है यह बहुती बुड़ी है पर अभी भी इसे सब को समझ में आता है जब जंग घर पर आता है तो जंग को कहती है तुम्हें वो जॉब छोड़ देना चाहिए इनके पहले दुकान होगा करती थी पर दुकान पर अब कोई भी नजर नहीं रखता मदर खेती है कि फादर ने कितने एफर्स लिये थे सब कस्टमर्स पाने के लिए अब तुम्हें दुकान चलानी चाहिए जब यंग वाइफ के पास रता है तो वाइफ खेती है कि हमारी बेटी अब एक साला का गैप लेने वाली है उसके एजुकेशन की फीट उसके पास नहीं है और ये भी इसे प्रोवाइड नहीं कर सकते इसलिए एक साला वह काम करेगी और इसके बाद फिर से एजुकेशन करेगी यंग की वाइफ भी मेहनत दिए हुथी है ये भी एरबोर्ट पर साफ सफाई का का काम करती है इसके बाद हमारा और एंग में क्यारेक्टर इंट्रोडूस होता है जिसका नाम होता है तेयंग तेयंग एरपोर्ट पर काम करता है वहाँ पर उसका काम लोगों के पासपोर्ट अप्रूव करना होता है रात में एक ग्याएंग के पास तेयंग आता है इससे बहुत सारे पैसे लिये थे और वो पे नहीं कर पा रहा जो सब पैसे इसने लिये थे तो उसकी गल्फरेंड इसे चुरा कर ले गई है इसके गल्फरेंड का नाम यूनी होता है यहाँ एक बड़ा खतरना गुंड़ा होता है और उसका राइट हैंड भी उसके साथ बेठा हुआ होता है यह गुंड़ा तेयंग को कहता है कि तुम्हें जल से जल मुझे पे करना है अगर तुम पे नहीं करोगे तो मेरे आदमी को human intestine खाना बहुत पसन है अपने बॉस को समझाने की कोशिश करता है कि योनी उसे भी दगा देकर भाग गई है पर उसका बॉस समझने वाला नहीं उसे जल से जल उसके पैसे चाहिए मुवी में बहुत सारे character है पर आप ज़रा confused मत हुए है इनकी जो stories है यह perfect sense करती है और आपको सब समझ में आ जाएगा इसके बाद हमारा और एक character जिसका नाम अता है मीरान यह introduce होता है यह एक बार में prostitution का काम करती है इस बार में एक दिन जीनते आता है इसे कोई भी लड़की पसन नहीं आ रही होती मीरान जब इसके पास जाती है तो इसे वो पसन कर लेता है जीनते एक्चुल में चायना से आयो होता है मीरान फिर काम करकर घर आती है थोड़ी दिर में उसका हस्बन आता है उसके पास जब आता है तो इसे वो डर जाती है क्योंकि हर रात यह इसे बहुत मारता है एक्चल में मीरान और उसके हस्बन ने एक लोन लिया था फरजी स्कीम्स के चक्कर में आगकर ये सब पैसे उन्होंने इन स्कीम्स पर लगा दिये इसके बाद इसका पती मीरान को ही बलेम करता है इसके बाद हमें फिर से टेयंग दिखता है तेंग वही है जो एरपोर्ट पर काम करता है तेंग को उसके एक फ्रेंग का कॉल आया हुआ होता है और वो इस कंट्री में आने वाला है तेंग अपने कजन से मिलने के लिए आया हुआ होता है इसका कजन भी एक बार में काम करता है इसके कजन को पता चल जाता है कि तेयंग को अब कुछ काम होगा इसी वज़े से ये आया हुआ है एक खाना वेकरा खाते इधर उदर की बाते करते हैं फिर तेयंग असली बात करने के लिए स्टार्ट कर देता है यह कहता है कि मैंना एक फ्रेंड आने वाला है जिसने बड़ा सा स्कैम किया था वो अपने साथ सब पैसे ला रहा है तो मुझे और बहुत ट्रस्ट करता है इसे वज़े से उसको शक भी ने आएगा तेयंग को यह सब पैसे उसके फ्रेंड से एटने होते है अपने कजन को सब प्लान वो बताता है कजन कहता है कि प्लीज मुझे इसमें मत गसिटो वो कोई भी illegal चीज नहीं करना जाता पर पहले इनने बहुत सारी चीज़े की है तो इस बार भी तेयंग इसे मना ही लेता है नेकसिन में जंग अपने जॉब पर तीन मिनिट के लिए लेट हो जाता है इसका बोस बहुत इखटिया है और इसे बहुत डाटता है जंग अपने साथ काम करने वाले एक आदमी को कहता है कि क्या कोई आया था बैक को लेने के लिए ये कहता है कि कोई भी नहीं आया अब जंग को जड़ा अच्छा लगने लग जाता है नेकसे नहीं हम देखते है कि मिरान और जीन्थे दोनाई दूसरे के साथ इंटिमेट हो चुके है जीन्थे को मिरान पसन आने लग गई है उसे कहता है क्या तुम्हें वो जॉब करने कोई जरुरत है मेरान जब उठती है तब उसके पीट पर बहुत सारे मार खाने के मांक्स होते है जिन्ते उसे पूछता है क्या तुम्हारे हस्बन ने ये किया है तुम्हें उसे छोड़ देना चाहिए मेरान केती को इस रिलेशन्शिप में स्टक है जिनते बोलता है कि मेरे मदर को भी मेरे फादर मारते थे मेरी मदर भी मार खाती थी मैं उन्हें प्रोटेक करने की कोशिश करता था पर वो मुझे रोक लेती थी आदत एक बुरी चीज है क्या तुम भी इसी तरीके से मार खाने की आदत बनाना चाहती हो इसके बाद यसी नहीं खतम हो जाता है नेक सिन में हम देखते है कि जंग की वाइफ होस्पिटल में है जंग की वाइफ जंग की मदर को लेकर सीडियो से जा रही थी मदर को लगा कि यह उसे सीडियो से गिरा देकी इसलिए जंग की वाइफ को यह उसे ढखेल दिया इसी वज़े से इसे अब फ्रैक्टर आया है और यह होस्पिटल में है जंग घर पर आता है और अपने मदर से बात करता है और उसकी मदर सुनने वालों में से नहीं होती नेकसिन में हम देखते हैं कि तेयंग अब अपने फ्रैंड को लेने के लिए एरपोर्ट पर आया हुआ है वो बहुत वेट करता है और उसका फ्रैंड आता ही नहीं तोरी देर में वाँ उसके गाड़ी के पास एक डिरिक्ट्यू आ जाता है वो तेयंग के फ्रैंड का नाम लेता है और कहता है कि उसने एक बड़ा सा स्कैम किया था इसी वज़े से वो उसे ढून रहा है तेयंग को पूछ रहाता है क्या वो उससे जानता है तेयंग केता है कि नहीं ऐसे किसी भी नाम के आदमी को में नहीं जानता पर इस direct two गे पास जब ए श्कूल में थे इस ख्लास के सब records होते हैं जबर्धस्ती ये direct two तयंग को खाना खाने के लिए ले कर आता है तयंग को उसके friend की photo दिखाता है और तयंग भी आप मान लेता है कि उसे पहचानता है यह direct two कहता है कि मैंने उसके सब call records विगरा भी निकाले थे पर उसमें तुम्हारा number नहीं है वो एक डवी phone यूज़ कर रहा होगा यानि कि पुरा शक तेयंग पर ही उसका है तेयंग ने अपने friend के साथ बात करने के सब call records मिटा दी हो दे 10 भी confidently कहता है कि देख लो कोई भी record नहीं है इसके बाद direct to call आ जाता है और वहाँ से चला जाता है बहुत ही expensive जगा तेंग को उसने लाय हुआ होता है और तेंग को इस सब bill pay करना पड़ता है हमें फिर से जंग दिखता है wife hospital में इसी वज़े से आज काम को लेट हो चुका है अपने boss को जब वो call करता है तो उसका boss कहता है या अब तुम्हें आने की कोई भी ज़रूत नहीं है उसे वो fire कर देता है Nixon में हमें मिरान दिखती है उसके husband की health policy वो देख रही होती है तो उसका husband accident से मर जाता है तो उसे half million dollar मिलने वाले होते है इसके बारे में अब वो जीनते से बात करती है जीनते से मिलकर वो अपने husband को मारने का plan बनाती है मिरान कहती है कि रात में मेरा husband बहुती drink करता है और दो-तीन बज़े पार से बहार आता है जब मिरान का husband बहार आएगा तब जीनते उसे गाड़ी से उड़ाने वाला होता है जीनते भी इसके लिए मान जाता है और एक आत्मी को उड़ा देता है वो आगे जाता है और मिरान को call करता है कि सब कुछ ठीक रहा है और वो एक mountain में जा रहा होता है मिरान कहती है कि तुम वहाँ क्यों जा रहे हो जीनते कहता है कि वहाँ एक complication हो गया था उसके body में वही नहीं रख सकता था वो जाकर mountain पर एक body गाड़ने वाला है मिरान अब डिस्टब हो जाती है उसका husband अगर गायव हो गया तब उसे पैसे नहीं मिलेंगे अगर मिले भी तो पास साल बाद मिलेंगे वो इतना सारा weight नहीं कर सकती अब वो निराश होकर बेटी हुए होती है तो थोड़ी दिर में उसका husband आ जाता है जीनते ने किसी और ही आदमी को मार दिया था अब नेक सिन में हमें तेयंग दिखता है तेयंग के कजन के पास गैंगस्टर आया हुआ होता है तेयंग अपने friend को एटने वाला था सब पैसे उसे लेने वाला था यह सब गैंगस्टर को पता चल चुका है तेयंग से भी यह सब plan भूलवा लेता है अब इसे भी इन पैसों में से कट चाहिए गैंक्स्टर जाने के बाद तेंग का कजन बहुत ही वरी करने लग जाता है तेंग कहता है वरी मत करो जो भी सब चीजे होती है इसके पीजे कुछ रिजन होता है तेंग फिर उसे एक स्टोरी सुनाता है वो कहता है कि तुम्हें पता है क्यों मैं इस cigarette पीता हूँ इस cigarette का नाम Lucky Strike होता है कहता है कि मेरे friend के साथ एक long trip के लिए मैं जा रहा था हम road पर petrol भरने के लिए रूखे थे मुझे cigarette बाय करने थी मैं cigarette बाय करने के लिए गया और एक बड़ी सी ट्रक आई और मेरे गाड़ी को उसने ठोक दिया अगर मुझे cigarette पीने की आदत नहीं होती तो मैं अभी जिन्दा नहीं होता तेयंग अपनी बुरी चीजों का भी इसी तरी की से justification करता है इस story को आप याद रखे मुवी के लास्ट में आपको काम आएगी मिरान फिर से जिन्दे से मिलती है वो कहती है उनका प्लैन अब unsuccessful हो चुका है उसे फिर से job करना पड़ेगा वो जिन्दे को कह रही होती है कि वो चायना चला जाए वो वहाँ safe रहेगा जिन्दे ने उस आदमी को मारा तो मर्टर करने के बाद उसे बहुत ही पुरा लग रहा है निकसिन में हमें यंग दिखता है यंग का job चला गया है तो पैसो का क्या ये उसे सवाल आता है वो जल्दी से उसके job के यहाँ आ जाता है और पैसो की बैक लेकर बाहर निकलता है ये जब यहाँ से जा रहा होता है तो वहाँ police detectives आ जाते है जो आदमी पैसे रख कर गया था उसकी जाचो कर रहे है यंग उसे नहीं जानता ये कर वहाँ से जा रहा होता है तब वहाँ उसका boss भी आ जाता है जब boss इसकी back देखता है तो पुछता है कि इसमें क्या है यंग कहता है कि मेरा सब सामान है बुक्स वगरा मैं यहाँ से लेकर जा रहा हूँ boss कहता है कि मुझे देखना है यहाँ पर police भी होते है जो जा रहे होते है police जब तक वहाँ से चले नहीं जाते तब तक यंग अपने boss से बात करता रहता है उसे टालता रहता है जब police यहाँ से चले जाते है तो जंग अपने boss को कहता है यह देखो मैं पहले तुमारे लिए काम करता था तुम मझे तंग करते थे पर फिर भी यह में सब सहन कर लेता था तुम अब मेरे boss नहीं हो तुमारे साथ में बहुत गलत चीज़े कर सकता हो यह उसे धमकी दे कर वहाँ से चला जाता है boss भी इससे डर जाता है इसके बाद नेक सिन में हमें बाहर में एक आदमी तमाशा खड़ा करता हो दिखता है मिरान में बाहर होती है या फिर इस बार की ओनर आती है यह यूनी ही है तेयंकी गल्फरेंड जो उसके सब पैसे लेकर भाग गई थी यह वही है यह आदमी यूनी ही से डिस्रिस्पेक्टफुल होता है तो उसे स्लैप करकर वहाँ से चली जाती है मिरान को भी अपने पास सो बिठाती है मिरान की इंजूरिस देखकर समझ आती है कि उसका हस्वन उसे मारता होगा मिरान को कहती है अगर तुम्हें कोई भी तरीक एका प्रॉल्म आया तो मैं तुम्हारे लिए हूँ तुम जादा वरी मत करना अब हम देखते हैं कि जिन्दे को मिरान को कॉल आता है आदमी को मानने के बाद जिन्दे बहुत इडिस्टरब हो चुका है इसे आवाज से सुनाएं दे रही है मिरान अब इससे मिलने के लिए जाती है यह बहुत इडिस्टरब होकर कह रहा होता है और वहाँ सब को जो सेरे में निवेकरा करते है जीनते को अभी भी सब गलत लग रहा होता है ये फिर से मिरान से कहता है या वो डारेक्ली पुलिस के पास ही जाने वाला है ये आगे चलने लग जाता है और मिरान बहुत ही डर जाती है इक गाड़ी स्टार्ट करती है और गाड़ी से जीनते को उड़ा देती है उड़ाते वक्त इसका भी एक्सिडन्ट हो चुका होता है फिर यूनी को कॉल लगाती है यूनी को उसके हस्बन का जो इंशॉरंस था इसके बारे में जो सब सिच्वेशन होई थी इन सब के बारे में बता देती है यूनी केती है तो डरने ही कोई भी जरूत नहीं है मैं सब कुछ ठीक कर दूँगी कार को वगरा हो स्क्राप कर देती है इसके बाद उसे एक स्विमिंग पूल पर लेकर आती है यूनी के बाड़ी पर शाक का टैटो होता है इस टैटो की स्टोरी वो उसे बताती है यूनी केती है शाक को बहुत सारे बच्चे होते है पर जब वे पेट में होते हैं तो एक दूसरे को खा जाते है जो सबसे स्ट्रॉंग होता है ये बहार निकलता है ये इसी principle से चलती है मीरान को बता रही होती है कि उसके husband को उसे मार देना चाहिए इसके लिए uni उसे help करने वाली है उसे एक poison देती है जिससे मीरान का पदी slowly slowly मर जाएगा ये उसे सब कुछ बताती है कि पुलिस के पास उसे किस तरह के नाटक वेगरा करने है मीरान सस्वूस में उसके पदी को मार डालती है और सब नाटक वेगरा करती है अब इसको insurance के सब पैसे मिल जाते है इसके बाद uni के पास उसे thank you कहने के लिए आती है उसे आदे पैसे भी वो दे रहे होती है पर uni कहती है कि मैं पैसो के लिए मैंने सब नहीं किया वो मीरान को एक नई country में जाकर नई life स्टार्ट करने में help करने वाली होती है uni मीरान को है दिये कि अब नई life तुम स्टार्ट करो जिस आदमी को जिनते ने मारा था वो एक रेपीस था उसके साथ यह होना ही चाहिए था जब यह दोने सेलिबरेट करते है तो मीरान के शैम्पेयन में उसने बेहोशी की दवा मिला दी होती है रात में मीरान जब उठती है तब यह टेबल पर होती है और यूनी अब इसे मार देने वाली होती है यूनी मीरान के तुकड़े तुकड़े करकर नदी में फेक देती है सब पैसे अब वो ले ली थी है यूनी अमिर होती है पर फिर भी इसे यह स्कैम करना अच्छा लगता है वो अब सब कुछ सेल करकर सब पैसे लेकर एक नई कंट्री में जाना जाती है तेंग जब घर पर आता है तो वहाँ यूनी अल्रेडी आय हुए होती है तेंग उस पर बहुत ही नाराज होता है क्यूकि उसे कुछ भी ना बताते हुए वह जली गई थी इसके बाद ये दोनों इंटिमेट है जाते है और यूनी कहती है कि मुझे एक पासपोर्ट चाहिए तेयंग एरपोर्ट पर ही काम करता है तो अपरूप कर सकता है इसी वज़े से वो तेयंग के पास आये हुए होती है तेयंग फिर से इस पर चिर जाता है वो कहता है तुम्हारा काम है इसलिए तुम आई हो तुम मेरे नहीं आई यूने से समझाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो सच्विश में उससे प्यार करती है यहाँ डोर पर नौक आती है और डिरिक्टू भा होता है देयंग इसे देखकर डर जाता है डिरिक्टू जबरदस्ती अंदर आ जाता है यह जब यूने को देखता है तब इस पर लाइन मारने लग जाता है ये सब अब डिनर कर रहे होते हैं ये डिरिक्टू अब देयंग को कहता है कि तुम्हारा फ्रेंट पकड़ा जा चुका है आज रिवर में मुझे एक बॉड़ी मिली थी तो मुझे लगा कि तुम्हारे फ्रेंड की ही होगी बर एक लड़गी की थी ये लड़की मिरान की होती है जिस तरह से यूनी ने उसके बॉड़ी पर शार का टैटू बनवाय हुआ था उसी तरह से मिरान ने भी बनवा लिया था ये टैटू उस बॉड़ी पर था ये डिरेक्ट्टू तेयंग को कहता है तेयंग को पता जल जाता है कि मिरान को यूनी नहीं मारा है डिनर करते वक इनकी बीर खतम हो जाती है तेयंग कहता है कि जल्दी से जाकर मैं ये लेकर आता हूँ स्टोर में जाकर वो अपने कजन को कॉल करता है वो कहता है कि यूनी वो आपस आ चुकी है वो अलग country में जा रही है तो इसके पास बहुत सारे पैसे होंगे यूनी इसे पैसे लेने के लिए वो अपने कजन से help मांग रहा होता है ये कजन भी help करने के लिए ready हो जाता है जब देयंग घर पर वापस आता है तो हमें दिखता है डिरेक्ट्व को यूनी ने मार डाला है डिरेक्ट्व यूनी पर लाइन मार रहा था तो एक सेकर में उसने उसे मार डाला मूवी में आगे हमें पता चलता है कि जो डिरेक्ट्व था ये डिरेक्ट्व था ही नहीं एक गुंडा था जो धोंग कर रहा था कि वो डिरेक्टिव है ये भी पैसों की पीछे ही था यूनी देयंग को से हेल्प करने के लिए कहती है बॉडी का सब कुछ ठिकाना वेगरा वो लगाते है जब यूनी साफ सबाई करती है तब देयंग एक पैन लेता है और यूनी की सर पर मार कर उसे बेहुश कर देता है नीचे पार्किंग में जाता है और इसके गाड़ी में सब पैसे उसे मिल जाते है जब यूनी उड़ती है तब तेख ने जिस गैंस्टर से पैसे लिये थे वो गैंस्टर यहाँ आ चुका है तेख वहाँ से भाग गया है और यूनी को उसने फ्रेम कर दिया है यूनी तेख को कौन लगा ती है पर तेख कहता है ये तुम्हारे साथ मैंने इतना सब वक्त गुजारा पर फिर भी तुमने मुझे धोका दिया था इसका तुम इसे पेबैक समझ लो ये पैसे लेकर फिर तेयंग लॉकर रूम में आ जाता है ये ही वो पैसे है जो जंग को मिले है तेयंग ये पैसे हारक कर थोड़ी टाइम में वहाँ से जाने वाला होता है तबी इसके सिगरेट खतम हो जाते है सिगरेट लेने के लिए जब वो बहार आता है तो गैंस्टर उसे स्पोर्ट कर लेता है ये गैंस्टर तेयंग की पीचे पीचे भागता है टेयंग रोड पर आ जाता है और एक गाड़े की नीचे आकर वो मर जाता है जैसा मूवी में हमने देखा है कि टेयंग बिलीव करता था कि सिगरेट के वज़े से उसे लाइफ मिली है पुर उसी सिगरेट नहीं इसकी लाइफ ले ली यह मूवी सुपर स्टिशन्स पर एक अच्छा सा कॉमेंट करती है नेक सिन में हमें जंग दिखाये गया है और अपनी वाइफ से वो बात कर रहा है अपनी वाइफ को कहता है कि अब तुम्हें काम करने कोई भी जरूरत नहीं है इसकी वाइफ उस वर बिलीव नहीं करती और काम पर चली जाती है जंग को फिर उसके बॉस का कॉल आता है उसका बॉस उसे कहता है तुम्हारी सैलेरी लिये बीना ही तुम चले गए बहुत सारे लोग सैलेरी के लिए बाद में परिशान करते है इसे वज़े से उसका बॉस उसे बुला लेता है जंग उसके बॉस के पास पोचता है तब हमें दिखता है कि वहाँ गैंग्स्टर और यूनी है यह दोनों पैसो को ढूण रहे है इनोंने फिगर आउट कर लिया है कि यह पैसे जंग के पास ही है जब यह जंग को बैक के बारे में पूछते है तो जंग कहता है कि वह बैक मेरी वाइफ ने मुझे दी थी जंग वहाँ अनकमफर्टेबल हो जाता है और वहाँ से निकल जाता है गर आने के बाद सब पैसे वह चेक करने लग जाता है तो भी गैंग्स्टर और यूनी वहाँ पोच जाते है यूनी और गैंग्स्टर ऐसा ढोंग कर रहे होते है कि ये पुलिस डिरिक्ट्यूज है सब पैसे हो ले लेते है अवाजे आ रही होती है तब जंग की मदर वहा थी है जंग उन्हें इंट्रटूस कराता है पर मदर कहती है ये डिरिट कुस थोड़ी ना है इनके हाथ पर टैटूस रग रहा है इस तरह के टैटूस अलाउन नहीं है यूनी मदर को मारने लग जाती है और बेहोश कर देती है ये गैंग्स्टर भी जंग को बेहोश कर देता है गै इसके बाद हम देखते हैं घर जब जल रहा था तो जंग फिर से होश में आ गया था अपनी मदर को लेकर वो बाहर आ जाता है उसका घर भी जल गया है और पैसे भी चले गया है वो रोने लग जाता है उसकी मदर फिर उसे कहती है कि रो मत तुम अभी भी जिन्दा हो यही इंपोर्टन्ट है अगर मूवी में देखे तो बहुत सारे कारेक्टर्स मर चुके हैं यह उसे समझाती है कि तुम्हारे फादर जब वर से वापस आये थे तो हमारे पास कुछ भी नहीं था और तुम्हारे फादर मेहनत ही थे उन्हें ने शौप खड़ी कि और इसके बाद अच्छे से बिजनेश चलाया जब तक तुम्हारे पास हाथ पेर है और तुम मेहनत कर सकते हो तब तक कोई भी तुम्हें प्र मिरान का ही था उसका पती उसे मारता था पर रिवेंच लेनी के लिए उसने अपने पती को भी मार डाला जिनते पुलिस को कुछ भी बताये ना इसलिए उसने जिनते को भी मार डाला वो मिरान का नाम नहीं लेने वाला था पर फिर भी वो क्रोल बन चुकी थी जिस तरीके स उसका हजबन क्रूल था वही वो बन चुकी थी इसे वज़े से उसे भी प्राइस पे करनी पड़ी अब मुवी के लास्ट में हम देखते हैं कि जंग की वाइव एरपोर्ट पर काम कर रही है वापर जो वो साफ सपाय कर रही होती है तो लौकर खुल जाता है अंजर जब वो आप सब को हैपी इंडिपेड़नस डे आप सब अच्छे से इंडिपेड़नस डे सेलिबरेट किजेगा आज की वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तुम लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की मुवीज लेकर आत रहे तो तो प्रीक चानल को सबस्क्राइब कर दीजिए और बेल नोटिवेशन आइकन दबाना भी मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूई के साथ तब तकी लिए थैंक्यू और हम अपने आपका ख्याल रखिये